नमस्कार दोस्तों, आज हम शुरू कर रहे हैं आपकी class 10th का कंप्लीट syllabus जो हम आपको maths का करवाएँगे हिंदी माध्यम में। तो सबसे पहला आपका जो चैप्टर है, सबसे पहला अध्याय है, उसका नाम है वास्तविक संख्याएँ। हम लोग डिस्कस करेंगे वास्तविक संख्याएँ और इसमें जो क्वेश्चंस हैं, एक्सरसाइज है, उनके बारे में। पहले क्वेश्चन से हम कहानी को स्टार्ट करेंगे। तो अगर आप लोग इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप हमारा Udaan digital app play store से डाउनलोड कर ले। वहां पर आपको complete course, video course plus हमारे जितने भी मैं ये नोट्स बना रहा हूँ ये सारे पीडीएफ नोट्स, प्लस हम लोग आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की तैयारी के लिए टेस्ट और पिछले पाँच साल के पेपर का सॉल्यूशन भी वहां पर अवेलेबल होगा, वो भी एक मिनिमम प्राइस पर। तो आप अभी जाएं प्ले स्टोर ऐप से हमारा ऐप डाउनलोड करें, वहां पर आपको कंप्लीट कोर्स अवेलेबल होगा। और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका पीडीएफ फाइल मिल जाएगा। चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहला जो हमारा चैप्टर है वो है संख्याएं। कौन सी संख्याएं? वास्तविक संख्याएं। तो हम लोग एक नंबर लेते हैं, समझते हैं पहले कहानी को, फिर हम क्वेश्चंस पर जाएंगे। डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपको चीजें क्लियर नहीं होगी, इसलिए पहले हम लोग चीजों को बड़े बारीकी से समझेंगे, उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस पर जाएंगे। तो शांति बनाए रखें, चीजों को ध्यान समझें, पेन कॉपी लेकर बैठे, नोट करते चले साथ में। सबसे पहले मैंने एक रियल नंबर, एक वास्तविक संख्या ले ली पंद्रह, और मैंने देखा कि पंद्रह जो है वो किससे किससे विभाजित होता है, पंद्रह जो है वो किनसे किनसे विभाजित होता है। आप मुझे बताओ पंद्रह को ऐसे कौन कौन से नंबर हैं जो विभाजित कर सकते हैं, पंद्रह में किन किन नंबरों का भाग जाता है, आप मुझे बताएं। चेक करो किनका किनका भाग जाता है। सर पंद्रह में एक का भाग जाता है, पंद्रह में तीन का भाग भी जाता है, पंद्रह में पांच का भाग भी जाता है, पांच तिया पंद्रह, और पंद्रह में पंद्रह का भाग भी जाता है। तो मुझे एक बात समझ में आई कि सर इस पंद्रह को, इस पंद्रह को कौन कौन विभाजित कर सकता है, इस पंद्रह में किनका किनका भाग जा सकता है, तो इन चारों नंबरों का भाग जा सकता है, और यही चार नंबर कहलाते हैं गुणनखंड। क्या कहलाते हैं? गुणनखंड। तो हम लोग कहेंगे कि सर अगर हमसे कोई पूछ ले पंद्रह के गुणनखंड क्या है, तो पंद्रह के ये रहे गुणनखंड। कितने गुणनखंड है? चार। पंद्रह के कितने गुणनखंड है? चार। क्या आपको ये बात समझ में आई? पंद्रह के चार गुणनखंड है। आगे बढ़ते हैं और चीजों को बारीकी से हम आगे बढ़ाएंगे, बहुत जीरो से पढ़ाएंगे, आपको हर एक बारीक से बारीक चीज यहां पर समझ में आ जाएगी। बस वीडियो को स्किप ना करें, अच्छे से देखें। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, कंटेंट समझ में आ रहा है, आपका हर एक सवाल 10th का बिल्कुल जीरो लेवल से कंप्लीट करवाऊंगा, आपको बिल्कुल नहीं रटना पड़ेगा अगर आप पूरे वीडियो में देखते हैं तो। और यदि आपको मेरी क्लासेस बहुत पसंद आ रही है तो आप अपने सभी दोस्तों को ये वीडियो दिखाएं और सभी को कहें प्ले स्टोर से उड़ान डिजिटल ऐप डाउनलोड करें, ताकि मैं और बेहतर कंटेंट आपको अवेलेबल करवा पाऊं। चलिए, तो हमें एक बात समझ में आ गई दोस्तों कि अगर हमसे पूछे कि गुणनखंड क्या होता है तो हम कहेंगे सर किसी नंबर, कोई नंबर है उसके गुणनखंड क्या होंगे, उस नंबर को कौन कौन से नंबर डिवाइड कर सकते हैं। जैसे पंद्रह एक नंबर है, इसको कौन कौन डिवाइड कर सकता है? एक डिवाइड कर सकता है, तीन डिवाइड कर सकता है, पाँच डिवाइड कर सकता है और पंद्रह भी डिवाइड कर सकता है। तो ये चारों इसके क्या कहलाएँगे? गुणनखंड। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, कहानी को धीरे धीरे आगे बढ़ाते हैं। मैंने यहाँ पर एक नंबर लिखा बेटा दो, फिर मैंने एक नंबर लिखा तीन, फिर मैंने एक नंबर लिखा पांच, फिर मैंने एक नंबर लिखा सात, फिर मैंने एक नंबर लिखा ग्यारह, नौ नहीं लिखा मैंने, फिर मैंने एक नंबर लिखा तेरह। चलो इतने में ही हमारा काम हो जाना है। तो हम लोगों ने फिर एक नंबर लिखा कौन सा? ग्यारह। हम लोगों ने फिर एक नंबर लिखा ग्यारह, ठीक है। चलिए सात, और मैंने यहां पर एक नंबर लिख दिया ग्यारह। ऐसे ही आप आगे भी लिख सकते हैं, जैसे तेरह। तो यहां पर बेटा जरा घूर घूर कर देखो क्या चीजें समझ में आ रही। जरा घूरो, इसमें क्या लिखा है। सर मैंने सारी की सारी गिनती नहीं लिखी है, मैंने कुछ ही नंबर लिखे, बाकी कुछ छोड़ दिए। तो मैंने कौन से नंबर लिखे हैं और कौन से नंबर छोड़ दिए हैं, जरा ध्यान दो। और मैंने यही नंबर क्यों लिखे, बाकी क्यों छोड़ दिए, बताओ क्यों छोड़ दिए, नहीं पता तो ध्यान दो। सर मैंने वो वाले नंबर लिखे हैं जिनमें केवल किसका भाग जाएगा, एक का और दो का। इसमें किसका भाग जाएगा, एक का और तीन का। इसमें किसका भाग जाएगा, एक का और पांच का। इसमें किसका भाग जाएगा, एक का और सात का। इसमें किसका भाग जाएगा, एक का और ग्यारह का। तेरह में किसका भाग जाएगा, एक का और तेरह का। तो मैं ये कह रहा हूं दोस्त, ये वो नंबर हैं जिनको केवल कौन डिवाइड कर सकता है, एक तो एक और दूसरा वो खुद। कहने का मतलब ये नंबर तुम जैसे हैं। तुम जैसे से क्या मतलब, तुम ऐसे बच्चे हो जिनको दुनिया में कोई हरा नहीं सकता। आप लोगों को केवल हरा सकता है तो भगवान, और दूसरा आप खुद हार सकते हो, बाकी किसी की औकात नहीं जो तुम्हें हरा दे। तो ये आप जैसे नंबर हैं। ये कैसे नंबर हैं सर? ये आप जैसे नंबर हैं। आप जैसे मतलब इनको कोई नहीं हरा सकता। आप जैसे का मतलब होता है, इनको कहते हैं सर अभाज्य संख्याएं। क्या बोलते हैं इनको? बोलते हैं हम गणित में हम बोलते हैं अभाज्य संख्याएं। ये ऐसी संख्याएं हैं जिनको कोई भाग नहीं दे सकता, केवल कौन दे सकता है? एक तो भगवान मतलब एक, और एक वो खुद। ठीक है, तो उम्मीद है आपको अभाज्य संख्या समझ में आया होगा। तो अगर हम परिभाषा लिखना चाहें तो हम कह सकते हैं ऐसी संख्याएं, ऐसी संख्याएं, ऐसी संख्याएं जिनके केवल, जिनके केवल दो ही गुणनखंड होते हैं, दो ही, ना दो से कम ना दो से ज्यादा, दो ही गुणनखंड होते हैं।
ऐसी संख्याएं जिनके केवल दो ही गुणनखंड होते हैं, इनको हम क्या कहते हैं? अभाज्य संख्याएं कहते हैं। अभाज्य संख्याएं कहलाती है। क्या कहलाती है? अभाज्य संख्याएं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ना, आप लोग अगर इसको समझ पाओगे तो ही आगे की चीजों को समझ पाओगे। अभाज्य संख्याएं ऐसी संख्याएं जिनको केवल कौन विभाजित कर सकता है? एक तो एक और एक खुद। ये आप जैसे नंबर है, मैं रिपीट कर रहा हूं, दुनिया के वो सारी नंबर जिनको केवल भगवान हरा सकता है, मतलब जो केवल एक से डिवाइड हो सकते हैं और खुद से। देखो दो को कौन हरा सकता है? केवल भगवान और वो खुद। तीन को कौन विभाजित कर सकता है? भगवान और वो खुद। पांच को कौन विभाजित कर सकता है? भगवान और वो खुद। मतलब ये ऐसे नंबर हैं जो केवल दो ही नंबरों से डिवाइड होते हैं, और हमें पता है कि अगर किसी नंबर को जो नंबर डिवाइड करते हैं वो गुणनखंड कहलाते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ये सारे क्या हैं? गुणनखंड हैं। दो के गुणनखंड ये रहे, तीन के गुणनखंड ये रहे, पांच के गुणनखंड ये रहे, और हम देख रहे हैं कि ये ऐसे नंबर जिनके केवल कितने गुणनखंड हैं? दो। तो ऐसे नंबर जिसके केवल दो ही गुणनखंड हो, ना दो से कम ना दो से ज्यादा, तो हम क्या बोलते हैं उनको? अभाज्य संख्या है। अब तुम्हारे माथे की बत्ती नहीं जल रही क्या? तुम्हारे दिमाग में एक ट्यूबलाइट जल रहा होगा कि मैंने ये कहा कि सर ऐसे नंबर जिसके केवल दो ही गुणनखंड हो, दो ही, ना दो से कम ना दो से ज्यादा, दो ही हो तो अभाज्य। तो फिर सर अगर दो से ज्यादा हो तो क्या कहेंगे और दो से कम हो तो क्या कहेंगे? तो अब हम बात करते हैं अगर दो से ज्यादा गुणनखंड हो तो हम क्या कहेंगे, उस चीज को हम समझ लेते हैं। अगर दो से ज्यादा गुणनखंड हो तो हम लोग क्या कहेंगे, हम समझ लेते हैं। चलिए दो चीजें क्लियर हो गई। अब मैं वो नंबर लिख रहा हूं जिसके दो से ज्यादा गुणनखंड होते हैं। मैंने यहां पर लिखा, मैंने यहां पर लिखा एक नंबर लिखा मैंने चार, मैंने एक नंबर लिखा छह, मैंने एक नंबर लिखा आठ। तो देखो ये कौन से नंबर है, एक और नंबर लिख लो नौ, यहां पर लिख लेता हूं, एक और नंबर लिख दिया मैंने नौ, एक और लिख दें कौन सा दस। तो ये वो नंबर हैं, ये वो नंबर हैं जो किससे किससे डिवाइड होते हैं सर। चार जो है, दुनिया में कोई भी हो, दुनिया में कोई भी हो, उसको भगवान तो हरा ही सकता है, जब चाहे तब उसको उठा ले, ये बात मेरी समझना। तो चार को भगवान हरा सकता है, भगवान मतलब कौन, एक। इसको दो भी हरा सकता है, इसको चार भी हरा सकता है। कहने का मतलब ये तुम जैसे नंबर थे, पर ये नंबर हम जैसे हैं। हम जैसे मतलब हमको भगवान हरा सकता है, हमको भगवान उठा सकता है, हम खुद चाहें तो उठ जाएं, और हमें परिवार भी हरा देता है। ठीक है, तो लोग परिवार से भी हार जाते हैं, वो दुनिया से जीत जाएगा पर परिवार से हार जाएगा। तो यहां पर ध्यान दीजिएगा, यहां पर हम देखेंगे चार जो है भगवान उठा सकता है, चार दिखा सकता है और परिवार। ऐसे ही छह को कौन कौन उठा सकता है सर, एक से भाग जाएगा, इसमें दो से भी जाएगा, तीन से भी जाएगा और छह से भी जाएगा। इसमें एक से, दो से, चार से और आठ से। इसमें एक से, तीन से और नौ से। इसमें किसका भाग जाएगा? एक का, दो का, पाँच का और दस का। तो कहने का मतलब ये ऐसे नंबर हैं, ये ऐसे नंबर हैं जिनके क्या हैं, जिनके दो से ज़्यादा गुणनखंड हैं, जिनके क्या हैं, दो से ज़्यादा, दो से ज़्यादा मतलब तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, छह भी हो सकते हैं, कितने भी हो सकते हैं, पर दो से तो ज़्यादा ही हैं। तो सर ऐसी संख्याएँ, ऐसी संख्याएँ जिनके दो से ज़्यादा गुणनखंड होते हैं, ऐसी संख्याएँ जिनके दो से ज़्यादा गुणनखंड होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? उनको हम कहते हैं अभाज्य संख्याएँ। क्या कहते हैं? अभाज्य संख्याएँ, सॉरी भाज्य बोलते हैं। इनको हम कहेंगे भाज्य संख्याएँ। क्या कहेंगे? भाज्य संख्याएँ। ये लो, यहाँ पर हम लिख देते हैं डेफिनेशन इसकी। ऐसी संख्याएँ जिसके केवल कितने गुणनखंड होते हो? दो, तो वो होती है अभाज्य। वो क्या होती है? अभाज्य। और ऐसी संख्याएँ जिसके दो से ज्यादा गुणनखंड हो, दो से ज्यादा गुणनखंड हो, ऐसी संख्याएँ जिनके दो से ज्यादा गुणनखंड हो, तीन चार पांच, तो तो वह भाज्य कहलाती है। अभाज्य नहीं, भाज्य। इनको एक और भगवान के हरावा अलावा भी कोई है जो उठा सकता है, क्या कहलाती है? अभाज्य संख्याएँ। तो अब आपके माथे में एक बत्ती और जली होगी कि सर एक नंबर रह गया, एक। ये एक ऐसा नंबर है जिसका केवल एक ही गुणनखंड है, एक केवल एक से ही डिवाइड होता है। तो क्या बात समझ में आई? सर ये कह रहा है ऐसे नंबर जिसके दो गुणनखंड हो, कितने गुणनखंड हो? दो, तो वो अभाज्य, दो ही, ना दो से कम ना दो, अगर दो से ज्यादा हो तो ये, दो ही हो तो ये, दो से ज्यादा हो तो भाज्य, दो ही हो तो अभाज्य। तो ये तो एक ऐसा नंबर है ना इसके दो गुणनखंड हो रहे हैं ना इसके दो से ज्यादा हो रहे हैं, तो इसका मतलब ये ना तो भाज्य है, ये जो नंबर है ये ना तो अभाज्य है, ना अभाज्य है, ना ही भाज्य है, ना ये ना ये भाज्य है। क्या इतनी बात समझ में आई? ना तो ये अभाज्य है ना ही ये नंबर भाज्य है। तो इतनी बात आपको क्लियर हो चुकी होगी, ठीक है। हम लोगों ने आज क्या डिस्कस किया, आज मतलब अभी और डिस्कस करने वाले, खत्म नहीं हुई कहानी। पहला जो एक्सरसाइज का सवाल है वो मैं आज आपको करवा के ही जाऊंगा और चीजें बहुत बारीकी समझाऊंगा, ठीक है। तो चैप्टर वन जो है वो हमारा मान के चलिए पांच लेक्चर में खत्म होगा, टोटल पांच से सात लेक्चर में, है ना, टेंशन ना लो। चलिए, तो और छोटे छोटे लेक्चर होंगे, बहुत बड़े नहीं होंगे, एक एक दो दो घंटे के नहीं होंगे, छोटे छोटे से हमारे जो है वो लेक्चर होंगे, बरोबर है साहब। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। हमने समझा प्राइम नंबर क्या होते हैं, अभाज्य क्या होते हैं, हमने समझा गुणनखंड क्या होते हैं, हमने समझा अभाज्य क्या होते हैं। चलिए अब हम लोग समझेंगे अभाज्य गुणनखंड क्या होते हैं। क्या समझेंगे सर? अभाज्य भी हमें समझ में आ गया, गुणनखंड भी आ गया, पर अगर हम अभाज्य गुणनखंड की बात करें तो ये क्या होता है?
तो जैसा कि आप लोगों ने यहाँ पर देखा था, पंद्रह के गुणनखंड क्या है? पंद्रह के गुणनखंड क्या है? सर, पंद्रह के जो गुणनखंड है वो ये रहे। एक, तीन, पाँच, पंद्रह। पर इसमें से अभाज्य केवल कौन है? ये दोनों ही है अभाज्य हैं, बस। पंद्रह के अभाज्य गुणनखंड कितने हैं? दो हैं। टोटल गुणनखंड कितने हैं? चार हैं। ऐसे चार नंबर हैं जो पंद्रह को डिवाइड कर सकते हैं, पर उनमें से अभाज्य दो ही हैं। ये तुम जैसे नंबर हैं, ये हम जैसे हैं, और ये ना तो तुम जैसा है, ना तो हम जैसा है। ध्यान से पढ़ो एक बार। पंद्रह के अभाज्य गुणनखंड केवल दो ही हैं, कुल गुणनखंड चार हैं, पर अभाज्य केवल दो ही हैं, ठीक है? तुम जैसे दो ही हैं। तो अभाज्य गुणनखंड निकालने का तरीका, अभाज्य गुणनखंड निकालने का जो तरीका है वो क्या है, देखो जरा। अभाज्य गुणनखंड निकालने का तरीका क्या है? जब भी तुमसे अभाज्य गुणन पूछा जाए, जैसे मान लो मैंने एक नंबर लिया पंद्रह, है ना, पंद्रह के अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंडों का गुणनफल क्या होगा? गुणनफल। तो सबसे पहले इसके जो अभाज्य गुणनखंड है वो कैसे निकालेंगे, ध्यान दो। अभाज्य गुणनखंड निकालने का जो तरीका है वो ऐसा होता है, ऐसा, ऐसे आपने पहले भी किया होगा, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पर लिखा पंद्रह, पंद्रह को डिवाइड किया किससे? तीन से। कितनी बार डिवाइड हुआ? पांच बार। फिर हमने डिवाइड किया किससे? पांच से। कितनी बार डिवाइड हुआ? एक बार। तो इसको कहते हैं हम अभाज्य गुणनखंड। देखो जरा, पंद्रह के गुणनखंड कितने होते हैं? चार होते हैं, पर इसमें से केवल दो ये अभाज्य हैं। और अगर हम ऐसे करते हैं ना तो हमें ये दो मिल गए, देखो तीन और पांच, ठीक है। तो हम कहेंगे सर पंद्रह के अभाज्य गुणनखंड जो है वो क्या है? पंद्रह को हम लिख सकते हैं तीन और पांच, और इनका गुणनफल क्या करना है? इनका गुणनफल करना है, गुणनफल। तो पंद्रह को हमने उनके अभाज्य गुणनखंड, ये दोनों क्या हैं? अभाज्य हैं, दोनों क्या हैं? ये दोनों अभाज्य गुणनखंड हैं। तो हमने पंद्रह को उनके अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़ दिया, पंद्रह को अभाज्य गुणनखंड के रूप में हमने तोड़ दिया। यही है अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखने का तरीका। अब आप आ जाएं, आपकी एक्सरसाइज जो है, ठीक है, एक्सरसाइज का 1.1 पुरानी बुक में, पुरानी बुक में 1.2 और जो नई मार्केट में अभी बुक आई है 2023-24 की, उसमें 1.1 है। तो अगर आप पुरानी बुक यूज कर रहे हैं तो 1.2 में देखना है। सबसे पहला सवाल क्या है सर? नीचे दिए गए नंबरों को, पहले सवाल में क्या लिखा है? नीचे दिए गए नंबरों को, नीचे दिए गए नंबरों को किसमें लिखिए? नीचे दिए गए नंबरों को अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में लिखिए। नीचे दिए गए गुणनखंडों को अभाज्य गुणनफल के, मैं आपको बता देता हूं, चलो आपकी जो बुक है वो हम देखते हैं, 10th की जो नई बुक है वो देखिएगा भैया, 10th की जो नई बुक है।
ये रही आपकी maths की नई वाली बुक। तो अगर आपने ये खरीद ली है तो देख लो, वरना मार्केट में पुरानी बुक्स भी हैं, आप लोग पुरानी बुक मत खरीद लेना। ये बुक है आपकी और इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग सबसे पहली जो एक्सरसाइज है उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। चलो, तो ये रही हमारी सबसे पहली एक्सरसाइज 1.1 और 1.1 में सबसे पहला जो सवाल है वो ये रहा मित्र, सबसे पहला सवाल। ठीक है, देखो जरा, क्या आपको ये सवाल विजिबल है? ठीक है, क्या कह रहा है ये? ये कह रहा है कि निम्नलिखित संख्याओं को, निम्नलिखित संख्याओं को उनके अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिखिए। वीडियो क्वालिटी अगर लो आ रही तो क्वालिटी बढ़ाओ, ठीक है, अगर आपको ठीक से नहीं दिख रहा है तो आपके वीडियो की क्वालिटी बढ़ाओ। ये कह रहा है निम्नलिखित संख्याओं को, मतलब इनको अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड कैसे करते हैं हम? ऐसे करते हैं, बोलो है ना, के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। कोई बहुत बड़ी बात है क्या? सबसे पहला सवाल आपका ये रहा, क्या करोगे? दिया गया नंबर दिया है, क्या दिया है? 140, एक संख्या हमें दी 140, और हमें क्या करना है, इसके अभाज्य गुणनखंड करना है। तो हम क्या करेंगे, 140 के अभाज्य गुणनखंड करेंगे। दो का भाग देंगे, कितना आएगा बोलो? दो साते चौदह शून्य, फिर दो का भाग देंगे, दो तिया छः, दो पंजे दस, पैंतीस आएगा। फिर पाँच का भाग देंगे तो सात आएगा, अगेन सात का भाग देंगे तो एक आएगा। ये तुम्हें आता है, अगर नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में लिखो, हम लोग आपको ये भी पढ़ाएंगे, ठीक है। चलिए, तो इसका मतलब ये हुआ कि हमने 140 को उसके गुणनखंडों में तोड़ दिया। ये रहे गुणनखंड, कैसे लिखेंगे सर? दो कितनी बार है? दो है दो बार, तो दो की पावर दो गुणा पाँच गुणा सात। तो इसी को कहते हैं किसी नंबर को हमने उसके अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़कर लिख दिया, अभाज्य गुणनखंड के रूप में तोड़कर लिख दिया। ऐसे ही आप इसको भी करेंगे, ऐसे ही इसको भी करेंगे, ऐसे ही इसको भी करेंगे और ऐसे ही इसको भी करेंगे। जरा ध्यान दें, ये जो नंबर है ना, इसमें भाग जो है कभी कभार इनमें भाग किसका जाता है? 19 का, कभी भाग जाता है 23 का, कभी भाग जाता है 29 का। तो जरा ध्यान देना, आपको ये पहाड़े आने चाहिए, 29 का पहाड़ा, 19 का पहाड़ा, 23 का पहाड़ा। अभी ये सरल था, इसमें दो का भाग गया, फिर दो का गया, फिर पाँच का गया, फिर सात का गया, तो हम दो चार पाँच सात का भाग दे सकते हैं। पर बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको भाग देते नहीं आता है। क्यों नहीं आता है? क्योंकि उनको ये पहाड़े याद नहीं है। तो दोस्तों सभी को 19, 23, 29 ये सारे पहाड़े, कम से कम 30 तक के पहाड़े याद होना चाहिए आपको। कितने तक के? 30 तक के पहाड़े आपको याद होना चाहिए, तभी आप ये सारे क्वेश्चंस कर पाओगे। बाकी आप आंसर शीट जो उत्तर माला होती है ना बुक में, उसमें देखोगे तो तुम्हें पता चल जाएगा कि इसमें किसका किसका भाग जाएगा, इसमें किसका किसका भाग जाएगा। उत्तर माला से भी आपको पता चलेगा, पर एग्जाम में उत्तर माला नहीं होगी, इसलिए जब आप अभी प्रैक्टिस कर रहे हो तो उत्तर माला देख लो, पर एग्जाम में इनको याद रखना कि किस नंबर में किनका किनका भाग जा रहा है। या तो याद रखो कि इसमें इसका भाग जाता है, या फिर तुम्हें पहाड़े आने चाहिए। तो ये सवाल आपका होमवर्क है, बाकी आप करोगे और अगर आपको आंसर आ गए हैं तो कमेंट में लिखना सर हमको आ चुके हैं, आगे के क्वेश्चन सॉल्व करवाएं। तो ये हमारी क्लास वन थी, लेक्चर वन था। अगले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे व्हाट इज एलसीएम और व्हाट इज एचसीएफ, जो कि हमारा सवाल नंबर दो होगा। अगर हम एलसीएम को समझ जाएंगे, अगर हम एचसीएफ को समझ जाएंगे तो हम दूसरा, तीसरा, चौथा ये चारों सवाल कर लेंगे। एक्सरसाइज 1.1 प्रश्नावली 1.1 के चारों सवाल हम लोग कर लेंगे। पर हमें समझना क्या होगा, what is LCM, what is HCF. तो अगला वीडियो आप देखें हमारा लेक्चर नंबर टू, वहां पर आपको हमने समझाया एलसीएम क्या होता है, एचसीएफ क्या होता है और उनके सवाल क्या है। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो में यहीं तक, थैंक यू. अभी भी आपको आपके पास समय है, प्ले स्टोर पे जाएं, हमारा ऐप डाउनलोड करें, वहां पर आपको चैप्टर वाइज सारे कंटेंट मिलेंगे, पीडीएफ मिलेगा, नोट्स मिलेगा, बिल्कुल मिनिमम प्राइस में। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अपने अगली class में और डिस्कस करेंगे उस class में हम एलसीएम और एचसीएफ।